दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे व्यक्ति की, एक ऐसे व्यक्ति के राजनीतिक सफर की जो राजनीति में नहीं था, जो राजनीतिक दलों को, राजनेताओं को, राजनीतिक लोगों को चुनाव में कैसे जीत हासिल की जाए, चुनाव कैसे लड़ा जाए, इसकी सलाह दिया करता था। जी हां, आप समझ रहे होंगे, ये हैं प्रशांत किशोर। चुनाव की स्ट्रेटजी बनाते बनाते राजनीतिक दलों को, नेताओं को चुनाव की सलाह देते देते वो अचानक उनके मन में राजनेता बनने की ख्वाहिश जागी और जाहिर है कोई इसमें गलती उनकी नहीं है। महत्वाकांक्षा अगर जागती है नेता बनने की, सबको लोकतांत्रिक अधिकार है इस देश में। चुनाव की वो रणनीति किसी को बनाए न बनाए, समीक्षा करे न करे, सलाह दे न दे, कोई भी व्यक्ति राजनीति में आ सकता है। तो प्रशांत किशोर लंबे समय तक बड़े राजनीतिक दलों से लेकर छोटे राजनीतिक दलों तक को, सबको बड़े-बड़े नेताओं के साथ मिलकर काम करने के बाद अब वो स्वयं बड़ा नेता बनना चाहते हैं। लेकिन इसके लिए वो जनता में एक सघन कामकाज के बजाय उन्होंने पदयात्रा के साथ अपने राजनीतिक अभियान की शुरुआत की है। यह भी कोई गलत नहीं है, क्योंकि पदयात्रा से बहुत सारे लोगों के साथ संपर्क करने का, संवाद करने का एक जरिया मिलता है। राहुल गांधी स्वयं इस समय एक पदयात्रा में हैं। अब कौन जाने कि किसकी पदयात्रा से कौन प्रभावित हुआ। हालांकि इन्होंने भी घोषणा कर ली थी और कांग्रेस ने भी घोषणा की थी पहले। लेकिन हम इन विषयों पर न जाकर हम उनके बयानों पर आज बात करेंगे। अपनी पदयात्रा में बिहार के पिछड़ापन के लिए जो जिम्मेदार तत्व हैं, तथ्य हैं, फैक्टर्स हैं, उन पर बात करने के बजाय बिहार में क्या-क्या किया जाना चाहिए, कैसे किया जाना चाहिए, इस पर कुछ रचनात्मक ढंग से बात करने के बजाय उन्होंने बिहार के इस वक्त सत्ताधारी जो दल हैं, दो प्रमुख, जेडीयू और जनता दल, राष्ट्रीय जनता दल, इन दोनों के जो टॉप लीडर्स हैं उन पर उन्होंने आज, अ, कल जमकर प्रहार किया। वो जगह का नाम था डमरापुर गांव, जो पश्चिम चंपारण में है, जहां वो अपनी, आ, लंबी यात्रा पर निकले हैं। वहां पर वो गांव के लोगों को संबोधित कर रहे थे और उन्होंने, आ, बहुत ही बिलो द बेल्ट जिसको कहते हैं, आ, उन्होंने प्रहार किया तेजस्वी पर, जो तेजस्वी यादव जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं महागठबंधन में, और, अ, महागठबंधन सरकार के जो चीफ मिनिस्टर हैं नीतीश कुमार, जिनके साथ प्रशांत किशोर लंबे समय तक काम कर चुके हैं, उनके चुनाव रणनीतिकार रहे हैं। और यही नहीं कि केवल चुनाव रणनीतिकार रहे हैं, नीतीश जी की पार्टी में वो पदाधिकारी भी रह चुके हैं। पहले वो शामिल हुए, बाद में उनको उपाध्यक्ष बनाया गया, बाद में वो बाहर हो गए। नीतीश जी ने उनके बारे में टिप्पणी भी की थी, लेकिन अभी उन्होंने अपनी पदयात्रा में इन दोनों नेताओं पर बहुत ही अभद्र किस्म की या बहुत ही बिलो द बेल्ट किस्म की टिप्पणी कर दी। अब जैसे तेजस्वी यादव के बारे में उनके कामकाज पर, उनके सरकारी जो उनका जो कर, जो कर्तव्य है, जो कामकाज है, उस पर टिप्पणी करने के बजाय उन्होंने कहा कि मैं मैं ऐसा करता हूं कि मैं कोट करता हूं कि वो क्या उन्होंने कहा, जो मैंने एग्जैक्ट एक वीडियो से देखा है वो आपके सामने मैं पेश करता हूं। अब देखिए उनकी भाषा, बयान में जो उन्होंने कहा वो अपनी जगह है, लेकिन आप भाषा देखिए। लालू का बेटा नाइन्थ फेल है, वो सीएम बनेगा, चीफ मिनिस्टर बनेगा, बड़ा आदमी बनेगा। आपका बेटा नाइन्थ पास भी होगा तो चपरासी का भी नौकरी नहीं मिलेगा। मिलेगा नहीं मिलेगा ना। इस तरह की भाषा में वो ग्रामीण लोगों के साथ बात कर रहे हैं। ऐसा वीडियो आ, सामने आया है, बयान भी सामने आया है। अब इसके साथ पहले मैं नीतीश कुमार पर उन्होंने कहा क्या कहा मुख्य मुख्यमंत्री पर, वो भी मैं आपको सुना देता हूं। नीतीश कुमार अगर मुझे मुख्यमंत्री भी बना देते तो मैं उनके साथ बिल्कुल नहीं जाता। असल में कुछ दिन पहले वो नीतीश कुमार जी से मिले थे, अपनी यात्रा की शुरुआत से पहले की बात है। पहली बात तो एक इंप्रेशन उन्होंने दिया प्रेस को, पब्लिक को, कि जैसे नीतीश कुमार ने स्वयं ही उनको आमंत्रित किया था मिलने के लिए, ख्वाहिश जाहिर की थी कि भाई आइए हमारे लिए फिर से काम कीजिए। लेकिन उन्होंने साथ में ये जोड़ा कि नीतीश जी हमें सीएम भी बना देंगे तो मैं नहीं जाऊंगा। अब सवाल इस बात का है कि क्या उनको सीएम बनाने का या कोई बड़ा ओहदा देने के लिए नीतीश कुमार जी ने बुलाया था? नीतीश कुमार जी ने इस बारे में जो आज कहा है वो बहुत मार्के का है और उसको सुनने की बात है, समझने की बात है। उन्होंने कहा कि ये चीफ मिनिस्टर का कहना है कि पहली बात तो यह है कि उसको मैंने कभी बुलाया नहीं था, इस इस बार कभी नहीं बुलाया, इस बार जो हाल में मिले। दूसरी बात उन्होंने कहा कि कोई उन्हें पोस्ट का ऑफर नहीं दिया, ये कब दिया मैंने, बिल्कुल नहीं दिया, इस तरह की बात मुख्यमंत्री ने कहा। फिर मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रशांत किशोर का नाम लिए बगैर उन्होंने कहा वो वैसे ही बोलता रहता है, उसको बोलने दीजिए, इन लोगों का कोई ठिकाना नहीं रह गया है, न हमने उसको बुलाया था और न उससे कोई बात हुई इस तरह की, वो अपने आया था मिलने। This is the statement given by Nitish Kumar ji. फिर उन्होंने कहा कि उन लोगों के साथ है, काम कर रहा है उन लोगों का, तो किसी ने पूछा किन लोगों की बात कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि उन लोगों के साथ है, भाजपा का काम कर रहा है। ये बात मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्रशांत किशोर के बारे में कही जब उन्होंने नीतीश कुमार के बारे में टिप्पणी की कि उन्होंने उनको चीफ मिनिस्टर बनाने का भी ऑफर अगर दें तो उनके साथ मैं नहीं जाऊंगा। तो आ, ये बिल्कुल बात साफ हो गई कि न, न तो उनको कोई ऑफर इस तरह का दिया गया था, न तो उनको कोई बड़ा ओहदा पर रखने की बात की गई थी, न तो नीतीश कुमार ने स्वयं उनको बुलाया था मिलने के लिए, वो स्वयं ही आए थे, मिलना चाहते थे। अब वो क्यों मिलना चाहते थे और अब जाकर वो क्यों इस तरह का बयान दे रहे हैं, ये तो प्रशांत किशोर बताएंगे। मैंने प्रशांत किशोर से जानना भी चाहा कि प्रशांत किशोर जी वाकई क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि इस बीच में जो राष्ट्रीय जनता दल है उसके प्रवक्ता जो आ, आ, मनोज कुमार झा हैं, प्रोफेसर मनोज कुमार झा जो राज्यसभा में आ, आ, सांसद हैं राष्ट्रीय जनता दल के, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा finally the cat is out of bag, we always knew it. इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि जो बात नीतीश कुमार जी कह रहे हैं कि वो भारतीय जनता पार्टी के लिए काम कर रहा है, उसी बात को एक खूबसूरत आई मीन एक फ्रेज में आ, आ, मनोज कुमार झा ने ये बात कही है उनके बारे में। तो दोस्तों आ, कहीं ना कहीं जो आ, एक महागठबंधन के बड़े राजनेता हैं, बड़े राजनीतिक लोग हैं, वो प्रशांत किशोर की जो राजनीतिक यात्रा की शुरुआत है उस पर जो टिप्पणी कर रहे हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों? इसके इसके कुछ ठोस कारण हैं। पहली बात तो यह है कि कोई भी व्यक्ति जब अपनी राजनीतिक यात्रा शुरू करता है जीवन की, तो केंद्र में जो सरकार होती है, राज्य में जो सरकार होती है उसकी भी, केंद्र में जो सरकार होती है उसकी वो आलोचना करता है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि प्रशांत किशोर सिर्फ बिहार की सरकार की आलोचना कर रहे हैं, बिहार के दो राजनीतिक दलों, दो राजनीतिक नेताओं की आलोचना कर रहे हैं, उन पर बिलो द बेल्ट कमेंट कर रहे हैं। लेकिन इस समूचे देश में जो लोकतंत्रवादी हैं, जो संविधान को मानने वाले लोग हैं, जो संविधान की रक्षा करना करने के लिए काम कर रहे हैं, वो लोग जो सरकार के बारे में, केंद्र की सरकार के बारे में जो सोचते हैं, समझते हैं और जिस तरह से देश की समस्याओं समस्याओं के पीछे केंद्र का रोल है, केंद्र की भूमिका है, चाहे वो निजीकरण का मसला हो, रोजगार न बढ़ाने की जो एक बढ़ाने में जो एक विफलता सरकार की हो, महंगाई को कंट्रोल करने में जो केंद्र सरकार की बड़ी विफलता, बड़ी नाकामी हो। अब आप देखिए इस समय एक डॉलर एक डॉलर की जो कीमत है भारतीय मुद्रा के हिसाब से बयासी रुपए से भी ज़्यादा हो गई। एक ज़माना था कि जब मनमोहन सिंह की सरकार के दौरान साठ रुपए से अधिक जब डॉलर गया था एक बार, तो उस पर मुख्यमंत्री के तौर पे माननीय जो narendra modi जी हैं, जो देश के इस समय प्रधानमंत्री हैं, तब वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे और उनको जो कहा था उस समय वो आ, मतलब बेहद आपत्तिजनक था और बहुत आ, उन्होंने कहा कि सरकार को रहने का कोई हक नहीं, क्या ये हो गया है, बिल्कुल बर्बाद कर रहे हैं इकॉनमी को, अर्थव्यवस्था को बिल्कुल नष्ट कर रहे हैं, इस तरह की बात उन्होंने की थी। और आज बयासी रुपए से ज़्यादा, मतलब कमाल की स्थिति है। इसके अलावा भारत में प्रेस फ्रीडम का मसला हो, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का मसला हो, इसके अलावा जितने और इंडिकेटर्स हो सकते हैं, यहाँ तक कि यूनाइटेड नेशन और यूएनडीपी के डिफरेंट जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके जो अपने अपने इंडिकेटर्स होते हैं, अभी वर्ल्ड बैंक से लेकर के और तमाम जो आर्थिक मसलों पर काम करने वाली संस्थाएं हैं उनकी जो रिपोर्ट्स हैं हमारी अर्थव्यवस्था के बारे में, तब सभी इंडिकेटर्स पर भारत जो है काफ़ी नीचे जा रहा है। और निश्चित रूप से इसके लिए कोई एक राज्य सरकार को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता, इसके लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी केंद्र सरकार की है। लेकिन प्रशांत किशोर केंद्र सरकार narendra modi जी की सरकार के बारे में बिल्कुल खामोश हैं। यही नहीं, लिंचिंग से लेकर और हेट क्राइम, जो पूरा नफरत का पूरा का पूरा जो फौहारा जो इस देश में फट पड़ा है चारों तरफ, केवल गुजरात नहीं पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी के शासन में, चाहे वो संघ परिवार से जुड़े संगठन हों या इंडिविजुअल्स हों, जिस तरह का एक सांप्रदायिक किस्म का उपद्रव दिखाई देता है। बिल्किस बानो के मामले में अभी देखिए, वहां तो सरकार इन्वॉल्व थी गुजरात की। 15 अगस्त आजादी के दिन, आजादी के दिन वहां पर उन क्रिमिनल्स को रिलीज कर दिया गया जो बलात्कार के मामले में, हत्या के मामले में कन्विक्टेड थे, उनको छोड़ दिया सरकार ने। इन तमाम चीजों पर प्रशांत किशोर बिल्कुल खामोश हैं। लेकिन वो मसले कैसे उठा रहे हैं कि मुख्यमंत्री बना है एक ऐसा आदमी, डिप्टी चीफ मिनिस्टर एक ऐसा आदमी बना है जो नाइन्थ फेल है या स्कूल में आगे पढ़ाई नहीं किया है। भाई इस देश में बहुत सारे ऐसे लोग रहे हैं जिन्होंने पढ़ाई छोड़ करके और एक प्रोफेशनल लाइफ लीड करी। मैं किसी को डिफेंड नहीं कर रहा हूं, लेकिन मेरा ये कहना है कि सचिन तेंदुलकर भी, उन्होंने भी क्रिकेट के लिए अपना पूरा करियर छोड़ दिया। ये ठीक है कि वो कामयाब रहे इस क्रिकेट में बहुत ज़्यादा, आ, लेकिन उन्होंने भी तो पढ़ाई छोड़ी। बहुत सारे लोग क्रिकेट खेलने के लिए, हॉकी खेलने के लिए, रेसलिंग के लिए अपनी पढ़ाई छोड़ करके और प्रोफेशनल लाइफ में चले जाते हैं। तेजस्वी के बारे में सभी जानते हैं कि वो एक क्रिकेटर रहे हैं और रणजी से लेकर और जगह खेलते रहे हैं लगातार। तो हमारा कहना है कि एक क्रिकेटर के तौर पे अगर वो पढ़ाई पूरी नहीं कर सके तो इसके लिए एक राजनीतिक उनके जीवन, यानी जब वो राजनेता बन गए जो जनता द्वारा निर्वाचित है, नॉमिनेटेड नहीं है, जनता द्वारा निर्वाचित है, तब आप उसको आप बिलो द बेल्ट अटैक कर रहे हैं। भाई इस देश में ये भी मैं कोई तुलना नहीं कर रहा हूं, लेकिन कामराज कामराज ने भी अपने परिवार के को चलाने के लिए, अपनी माँ को, अपने घर के लोगों को सपोर्ट करने के लिए, प्रोफेशनल एक तरह से लाइफ लीड करने के लिए, यानी जो उनका काम था खेती बाड़ी या तमाम तरह की चीज़ें, उसमें इन्वॉल्व होने के लिए पढ़ाई छोड़ दी थी। और वह तो आगे भी नहीं पढ़े, बिल्कुल स्कूल ड्रॉप आउट थे, लेकिन वो कामराज तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ही नहीं बने, केंद्र में आए और बड़े मंत्री बने। इसके अलावा कांग्रेस के ऑल इंडिया प्रेसिडेंट बने, एक पिछड़े समाज का व्यक्ति। और कामराज कितने बड़े नेता थे कि उनके नाम पर कामराज प्लान, जो कांग्रेस पार्टी में एक बहुत सारा फेरबदल हुआ, एक बहुत कामयाब राजनेता, मेरे कहने का मतलब वो बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं थे। तो इसका क्या मतलब है कि राजनीति में हो चाहे प्रोफेशनल जैसे जैसे स्पोर्ट्स है, बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहां लोगों की एमफिल पीएचडी की ज़रूरत नहीं है, और जो लोग एमफिल पीएचडी किए हुए हैं उन प्रोफेशनल लाइफ में उतरते हैं तो कोई ज़रूरी नहीं कि वो कामयाब हो जाएं। तो ये जो उन्होंने कहा है तेजस्वी के बारे में, मैं नहीं समझता। तेजस्वी का मूल्यांकन अगर करना है, अभी तो उन्होंने शुरुआत करी है, तो उनका मूल्यांकन राजनीतिक प्रशासनिक आधारों पर किया जाना चाहिए। क्या वे अपने मंत्रालय के साथ न्याय कर रहे हैं? क्या वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर के रूप में अपने कामकाज को ठीक से कर रहे हैं? क्या वो अपने क्षेत्र की जनता और पूरे बिहार की जनता को संबोधित कर रहे हैं? जिस तरह से जिस तरह से उसके इश्यूज को टेकअप कर रहे हैं वो ठीक है कि नहीं ठीक है? प्रशांत किशोर इस मुद्दे पर नहीं बात करते हैं, वो उनकी पढ़ाई लिखाई पर बात करते हैं, वो लालू प्रसाद यादव का नाम लेते हैं। तो इससे ये लगता है कि ये स्टाइल बिल्कुल एक खास पॉलिटिकल पार्टी से मिलती जुलती है, और वो जानते हैं हम कि वो कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है जो इन नेताओं के बारे में, खासकर जो उत्पीड़ित समाज के दलित या पिछड़े वर्ग के जो नेता हैं उनके बारे में एक हिकारत, एक नफरत, एक किसी तरह से साजिश में फंसाने की एक लगातार कोशिश करती रही है पार्टी, एक पूरा समूह वहां पर बिहार में और बाहर भी, यानी दिल्ली में भी। तो कुछ उसी तर्ज पर वो बात करते नजर आते हैं, और मुझे लगता है कि ये जो इंडिकेशन है, ये जो एक जो एक सिग्नल जो मिल रहा है उनकी बातचीत से, वो कहीं न कहीं उनको आ, मैं समझता हूं कि मुश्किलों में, या यूं कहा जाए कि जो एक सफ़र उन्होंने शुरू किया है, एक यात्रा जो शुरू शुरू की है जिससे उनको काफ़ी अचीव हो सकता था, उसको मिनिमाइज कर रहे हैं, उसके दायरे को वो बिल्कुल कुछ पॉलिटिकल नेताओं पर केंद्रित कर रहे हैं। तो अंत में दोस्तों मैं प्रशांत किशोर के बारे में यही कहूँगा कि उन्होंने एक जो आ, आ, ये अपनी इस यात्रा को वो चाहते तो बिहार में एक बहुत ही रचनात्मक सकारात्मक ढंग के एजेंडे के साथ काम करते, क्योंकि वो बार बार कह रहे हैं कि इस यात्रा से उनको बिहार में आ, हमें ये देखना है कि इसकी ज़रूरतें क्या हैं, एजुकेशन, हेल्थ केयर, रोज़गार, माइग्रेशन, इस तरह के इश्यूज़ को टेक टेकअप करना है। वो कह रहे हैं कि हमें हमें पंद्रह सालों के लिए एक विजन डॉक्यूमेंट जारी करना है, हमें सही लोगों को चिन्हित कर साझा मंच बनाना है, यानी पार्टी बनानी है, शहर गांव के विकास के लिए ब्लूप्रिंट। ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन आप जो भाषण दे रहे हैं उस भाषण में तो लग रहा है कि आपका मकसद सिर्फ कुछ इस तरह के इस तरह की बयानबाजियां हैं, बिलो द बेल्ट अटैक करना है, तो ये किस लिए कर रहे हैं? तो दोस्तों बहुत सारे लोगों का कहना है, बहुत सारे लोगों का कि कहीं नहीं, जैसा आपने देखा मनोज झा से लेकर और नीतीश कुमार, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ये भी आरोप लगा रहे हैं और अन्य लोग भी, आम लोगों में भी ये टिप एक एक रिएक्शन है कि कहीं न कहीं चूंकि भारतीय जनता पार्टी बिहार में गठबंधन विहीन हो गई है, कोई भी राजनीतिक दल गठबंधन में उसके साथ अभी नहीं जा रहा है, कोई जाने को तैयार नहीं नहीं है, अलग थलग सी हो गई है BJP बिहार में। तो कि अभी 2024 के मद्देनजर, विधानसभा तो दूर है थोड़ा, लेकिन 2024 के मद्देनजर क्या यह संभव है कि ये जो राजनीतिक अभियान छेड़ा है प्रशांत किशोर ने, वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को एक संभावित गठबंधन सहयोगी मुहैया कराने की कोशिश है कि एक दल बनाकर और वो भारतीय जनता पार्टी के लिए एक तरह से मदद मददगार के रूप में उतरें, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी पर, केंद्र सरकार पर, केंद्र सरकार की नीतियों पर वो उस तरह से फोकस्ड होकर बात नहीं कर रहे हैं, उस तरह से धारदार ढंग से अटैक नहीं कर रहे हैं, जिस तरह उनका पूरा का पूरा ध्यान नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव यानी महागठबंधन के इन दो नेताओं पर है। तो ये एक बड़ा सवाल है, क्या भारतीय जनता पार्टी को बिहार में प्रशांत किशोर के रूप में एक नया गठबंधन सहयोगी मिलेगा या उसी के लिए वो काम कर रहे हैं? ये ये जानने के लिए मैंने उनको मैसेज भी किया कि मैं आपसे बात करना चाहता हूं, लेकिन संजोगवश उनके पास वक्त नहीं था। हम फिर कभी बात करेंगे तो उनकी भी बात रखेंगे अपने इस अगले वीडियोज़ में या अपने लेखों में, अपनी टिप्पणियों में। तो आज इतना ही, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।